तो चीक है 21 लोग यहां पर मौजूद हो चुके हैं तो जो पहला रूल है जो पहला रूल है वो है शिव के द्वारा मतलब यह ऐसी थियोरी है कि कोई तो शिव था और कोई तो पारवती थी तो शिव ने पारवती को इग्यान दिया उसके बाद दूसरा जो नियम है वो यह है कि रिमेंबर रहता है मातारानी का है मातारानी तो वो है पठान कोट के आगे जाए कि जो आला जी है न यहां से ट्रेंज आती है जम्मो के तरफ आखरी तो उदर आता है पठान कोट पठान कोट से उपर वो छे जार रुपे का इनोवा करके जाना पड़ता है वहां पर है मातारानी लेकिन उनका जो आच्रवाद है न इस इस वह जो आल टाइम चालू है जैसे वह ज्वाला जी न ऑल टाइम चालू यह आप उड़ता है प्रैक्टेस हो अपोनो पोनो आधारनी बोल रही है आप सौरी एक्जाट्ली तो आपके पीछे की जो पीडियां है न उन पीडियों ने कुछ बोज आपके लिए तयार क रखे थे आपके पहले जो दुनिया है ना सो पचास पांस सो हजार साल पहले की उसे तयार करके रखे ते कि जब यह बास कर आएगा ना तो बास करके सिर्फे हम रख देंगे यह बोज तो वह बोज एक प्रकार का सांस्कृतिक बोज है धार्मिक बोज है सामाजिक बोज है तो अभी जैसे की कोई मेर से पूछा था कि मैटा वर्स के उपर कुछ कमेंट दो जब हम बच्चे थे तो उस समय जो बड़े थे उन्होंने इस बात की जिम्मेदारी को ने समझा कि वह अपने बच्चों से मित्र रिखेर में कि तो और अदिक्तर यूज थे चरित रही ने तो हम तो चरित्र वयंदाने ने के पूरे दिन चलती है बातचीत एक बिमारी है और रिष्टेदारी में आपका जो समाज है आपकी जो संस्कृती है उसमें जो आउ बगत होती है उसका जो एक ही पैमाना है कि बस आओ और खाओ ठूस ठूसे खाओ उसके बाद आठवा पॉइंट है उसके बाद 11th पॉइंट है कि पे सैलरी ओफ सोशल रिफॉर्मर्स और लाइफ गुरूस और प्रमोट देम ऑन फेस्बुक तीन कर्तव्वे तीन कर्तव्वे थ्री डूटीज ऑफ सुपिरियर आपके जुनून जहर बन सकते दाड़ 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 कुछ 80 मिनिट के लेक्चर हो जाएगा आम डन जो फर्स्ट रूल था